नमस्कार, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। कहते हैं ना कि जानकारी ही बचाव है। हाँ, ये बात हमारे जीवन के हर पहलू पर शत प्रतिशत खरी उतरती है। इसीलिए तो हम आज बातचीत करेंगे सतर्कता और जागरूकता पर। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी का भी मानना है कि Satarkata Jagarukata, कर्तव्यनिष्ठा, ईमानदारी और आत्मविश्वास ही किसी भी राष्ट्र के आगे बढ़ने की सबसे मजबूत कड़ियाँ हैं। तो चलिए आज इस अवसर पर इस विषय पर बातचीत करते हैं और हमसे अपने ज्ञान को साझा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं श्री मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव। आप सहायक प्रबंधक हैं मानव संसाधन उत्तरी क्षेत्र लखनऊ में। तो सबसे पहले उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। बहुत बहुत स्वागत है मिथिलेश जी हमारे कार्यक्रम में आपका।
नमस्ते, धन्यवाद मैम।
और जब हम Satarkata Jagarukata की और जानकारी की बात करते हैं, सावधानी की बात करते हैं, तो इसके आशय जीवन के विभिन्न पड़ावों पर अलग-अलग निकलते हैं।
जी।
लेकिन आज इस कार्यक्रम में हम जिस सतर्कता और जागरूकता की बात कर रहे हैं उसका आशय क्या है?
आज हम जिस विषय पर यहाँ उपस्थित हैं, हमारा सतर्कता से अभिप्राय भारत सरकार के कर्मचारियों एवं संस्थानों से संबंधित सतर्कता बरतने से है, ताकि हमारे कर्मचारी जो भी हैं केंद्रीय सरकार के और जितने भी संस्थान हैं, उनकी कार्य पद्धति में सुधार लाया जा सके और उनमें पारदर्शिता लाया जा सके, ताकि वे अपने कर्तव्यों का पालन सुचारू रूप से कर सकें और त्रुटि की कोई संभावना न रहे।
जी। जी। जी।
इसके लिए हमको, आपको और समस्त नागरिक को सतर्क रहने की ज़रूरत है।
जी।
तो सतर्कता एक तरह से ये प्रिवेंटिव होता है, ताकि हम कोई गलती न कर सकें, चाहे वह हमसे अनजाने में ही क्यों न हो।
बिल्कुल।
इसके लिए ज़रूरी होता है कि हम अपने बनाए गए नियम कानूनों का पालन करें, उनकी जानकारी रखें और जो भी हमारे डेलीगेशन ऑफ पावर पद के हिसाब से बनाए गए हैं उसका हम जानकारी रखते हुए अनुपालन अवश्य करें।
जी बिल्कुल। तो जानकारी होना बहुत ज़रूरी है ताकि गलती से भी गलती न हो, और अगर गलती हो ही गई हो तो सुधार की कितनी गुंजाइश है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है।
जी हाँ।
तो जानकारी की जब हम बात करते हैं और सतर्कता की बात करते हैं और इस परिप्रेक्ष्य में कि आप एक राष्ट्रहित में काम कर रहे हैं, चाहे किसी भी पद पे हो, किसी भी विभाग में हो।
जी हाँ जी।
तो उस स्थिति में ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारे कर्तव्य क्या-क्या हैं, किस तरीके से हमें अपने कार्य को अंजाम देना है। तो आज इसी जानकारी के तहत हम जानना चाहेंगे कि एक व्यक्ति जो किसी सरकारी पद पर है और राष्ट्रहित में लगा हुआ है, तो उसके जो मौलिक कर्तव्य होते हैं वो क्या होते हैं, जिससे कि कोई भी गलती वो न कर सके। जी।
उसके मौलिक कर्तव्य यही हैं कि वह अपने अधिकार और कर्तव्य जो उसके पद के अनुरूप निर्धारित किए गए हैं, उसका वह विधिवत अनुपालन करे और उसमें किसी प्रकार की त्रुटि की संभावना नहीं रखनी चाहिए और इसके लिए आवश्यक है कि वह अपनी कार्य पद्धति में सत्यनिष्ठा और ईमानदारी को अपनाए।
जी। जी। जी।
क्योंकि अगर आप सत्यनिष्ठा और ईमानदारी इन दो से हटने का प्रयास करेंगे तो आपके सार्वजनिक लाइफ में त्रुटि की संभावना बढ़ जाती है और आपका जो पद है, जो ज़िम्मेदारी है, जवाबदेही है, उसके साथ साथ उसका बुरा प्रभाव आपके सामाजिक और सार्वजनिक जीवन पर भी पड़ता है।
जी। जी बिल्कुल। तो कब ये ज़रूरत महसूस हुई कि एक ऐसा भी विभाग होना चाहिए और एक इस तरीके की भी कमेटी होनी चाहिए जो नज़र रख सके कि हम अपने कर्तव्य निष्ठा और अपनी ईमानदारी के प्रति कितने सतर्क हैं? कब से इसकी शुरुआत हुई?
देखिए, हमारा जो भी सिस्टम बनाया गया है वो तो संविधान के अनुरूप चलता ही है।
जी।
फिर भी मुख्य कारण यही होता है कि जो भी जिम्मेदारियां लोगों पर बांटी जाती हैं और उसमें अज्ञानता जानबूझकर चाहे जैसे भी हो, जब थोड़ी सी भी रहती है तो उससे त्रुटि की संभावना बढ़ जाती है।
जी। जी।
तो इसी को दृष्टिगत भारत सरकार ने सन 1964 में
जी।
यह सुझाव दिया कि एक सतर्कता कमीशन का गठन होना चाहिए।
जी।
तो
बिल्कुल, और ऐसे में जब ये आवश्यकता महसूस हुई तो कुछ ऐसे इंसिडेंट्स भी आए होंगे जानकारी में मौजूदा सरकार के, तभी ये निर्णय भी लिया गया और इन इंसिडेंट्स से हमें बचना चाहिए।
जी।
और ऐसी स्थिति में हर बार एक नारा दिया जाता है और इस बार भी कोई नारा होगा जो सतर्कता और जागरूकता के लिए है। जी।
जी हाँ, देखिए ह्यूमन नेचर है।
जी।
ह्यूमन नेचर हमारा, आपका और पूरे नागरिकों का एक दूसरे से मेल नहीं खाता है, तो उसमें कुछ न कुछ भिन्नता तो पाई जाती है।
जी। जी।
तो उसमें समानता लाने के लिए हमें जो है एक कोई एक उद्देश्य लेकर, एक टारगेट लेकर चलना पड़ता है, एक जिसको हम जन जागरूकता के रूप में कह सकते हैं, ताकि उस टारगेट को हम, आप और जो हमसे जुड़े हैं वो भी, नहीं जुड़े हैं वो भी सभी लेकर चल सकें।
जी।
तो इसी को लेकर के हमारा सीवीसी जो है हर वर्ष कोई न कोई एक थीम बनाता है।
स्लोगन या थीम, जी।
जी, जैसे इस वर्ष का थीम उन्होंने दिया है कि स्वतंत्र भारत के 75 वर्ष, यानी सत्यनिष्ठा से आत्मनिर्भरता।
जी। जी।
तो आत्मनिर्भरता चूँकि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का एक तरह से मूल
जी, इस समय जो हमारे देश की स्थिति है उसमें आत्मनिर्भर भारत की तरफ हम सभी अग्रसर हैं।
विचार है। हाँ जी जी
जी।
हाँ, तो तो हमारा सारा जितना भी सरकारी तंत्र है आत्मनिर्भरता से जुड़ रहा है, तो हमारा सीवीसी भी इसी आत्मनिर्भरता को सत्यनिष्ठा से जोड़ करके और इस वर्ष का थीम रखा है।
जी।
और जैसा कि पिछले साल तो थी, थीम रखा गया था कि सतर्क भारत समृद्ध भारत, और उसके पहले 2019 में रखा गया था कि ईमानदारी एक जीवन शैली।
जी। जी।
तो इसी प्रकार बीच में भी कितनी बार करप्शन फ्री इंडिया ऐसा करके फिर करप्शन को रोकने के लिए जनभागिता जरूरी है, ऐसे करके 2016 में भी रखा गया था।
जी।
तो हर वर्ष जो है सीवीसी अपने सरकार के मंशा के अनुरूप
जी।
उसको थीम को बदलती रहती है, ताकि हमारा देश संतुलित रह करके और अपना काम करे, ताकि हम सभी क्षेत्रों में आत्मनिर्भर हो सकें।
जी। जी, बिल्कुल।
क्योंकि अगर कहीं पर भ्रष्टाचार पनपता है तो वह एक ऐसा रूप ले लेता है कि किसी न किसी का हक वहाँ पर मारा जाता है, क्योंकि यह लोकतंत्र है और लोकतंत्र में शिक्षा देना बहुत ही ज़रूरी होता है और बहुत ही मुश्किल काम है कि लोकतंत्र को शिक्षित करने के लिए सबसे ज़्यादा प्रभावी होते हैं राजनीतिक दल।
जी। जी, बिल्कुल। जी।
और लोक लोक को, जनता को अगर वाकई शिक्षित करना है, जागरूक करना है, तो राजनीतिक दल को वैसा ही आचरण करना पड़ेगा, तभी जनता हमारी जागरूक होगी।
बिल्कुल, यानी कि अपने उदाहरण से माता-पिता से लेकर के पारिवारिक अगर स्तर की बात करें और सामाजिक स्तर की बात करें तो गुरुजनों से लेकर के जो है, और जैसा कि सर ने कहा कि जो वरिष्ठ जन हैं, जो प्रबुद्ध जन हैं समाज के तबके के ऐसे लोग जिन्हें हम अपना आदर्श मानते हैं, वो ऐसा चरित्र रखें जिससे कि कर्तव्य निष्ठा और ईमानदारी, और गांधी जी के कथनों में अगर कहें तो उन्होंने तो पूरा जीवन ही सत्य के प्रयोग पे बिता दिया।
और जी जी जी
तो ऐसी स्थिति में अगर हम अपना उदाहरण रखेंगे तो शायद जो आने वाली पीढ़ियां हैं उन्हें सतर्कता और जागरूकता के लिए किसी अभियान की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
Satarkata और जागरूकता एक ऐसा पहलू है जहां कार्य करने वाले से लेकर के कार्य कराने वाले तक पे ये बात लागू होती है। तो एक सामाजिक और ज़िम्मेदार नागरिक होने के नाते जो है, हम जब अपने किसी कार्य के लिए किसी दफ्तर या विभाग में जाते हैं तो हमारे भी कुछ कर्तव्य होते हैं कि हम ऐसा कोई माहौल या कोई ऐसा इशारा न दें जिससे कि किसी भी तरीके का भ्रष्टाचार व्याप्त हो। इस परिप्रेक्ष्य में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, अगर हम 100-200 लोगों के साथ किसी यात्रा पर जाना चाहते हैं, किसी उद्देश्य पर जाना चाहते हैं, तो सबसे पहले हमको आपको अपने घर से अकेले निकलना पड़ता है।
जी। जी।
तो जिस तरह से आप अपने घर से अकेले निकलती हैं, तब जाकर के 100-200 लोग इकट्ठा होते हैं और आप अपने उद्देश्य से लक्ष्य की ओर चलते हैं। उसी तरह से सत्यनिष्ठा भी सबसे पहले हमें अपने अंदर देखनी पड़ेगी, अपने अंदर अपनानी पड़ेगी। और हम अगर ये सोचें कि नहीं सत्यनिष्ठा सभी लोग एक साथ करें, तो हम सत्यनिष्ठा की राह पर नहीं चल सकते, बहुत मुश्किल होगा।
जी।
इसलिए सबसे पहले ज़रूरी है कि सत्यनिष्ठा हम अपने अंदर लेकर के तब आगे बढ़ें।
जी।
जब हमारे अंदर होगी, आप भी अपने अंदर देखेंगे, हर नागरिक को यह अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझनी पड़ेगी कि सत्यनिष्ठा वो खुद अपनाए, तभी देश आगे बढ़ सकता है।
जी।
क्योंकि लोकतंत्र है, हमारे कहने से आप नहीं बदल सकती है, ना आपके कहने से हम बदल सकते हैं।
जी।
इसलिए सबसे पहले हमें खुद को बदलना है, उसके बाद समाज अपने आप बदलेगा।
बिल्कुल, हम बदलेंगे जग बदलेगा, ऐसा भी कहा जाता है।
जी।
लेकिन अगर कहीं गलती हो ही जाती है तो उसके लिए भी निश्चित रूप से कुछ प्रावधान किए गए हैं। तो जब ये गलतियां हो जाती हैं, कोई भ्रष्टाचार में लिप्त पाया जाता है, तो उसके लिए क्या-क्या प्रावधान है, किस तरीके से आप लोग कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं उसे?
देखिए, गलतियां अगर सभी लोग अपनी अपनी जवाबदेही देखें तो उसको शुरुआती दौर में ही दूर किया जा सकता है, क्योंकि हर एक कार्य के लिए एक चैनल बना होता है।
जी। जी। हम्म, हम्म।
अगर नीचे के अधिकारी से इनिशिएट करते समय ही कोई त्रुटि हो गई है तो उसके ऊपर के अधिकारी के पास जब भी कोई प्रस्ताव पहुंचता है तो उसको भी देखना चाहिए कि नीचे से जो फाइल आ रही हमारे पास वह सही ढंग से आई कि नहीं।
जी।
तो अगर वह खुद विजिल रहता है, वह सतर्क रहता है, तो नीचे वाले की गलती को वह पकड़कर सुधार सकता है।
जी। जी।
यही इस तरह से सब चैनल बना हुआ है, इसीलिए सबके अप्रूविंग अथॉरिटी होते हैं, सबका डेलीगेशन ऑफ पावर होता है। तो सबको यही चाहिए कि अपने अपने कर्तव्यों को निभा निर्वहन करते समय ये डीओपी का ध्यान रखें और तब त्रुटियां अपने आप विभाग में ही समाप्त हो सकती हैं। और रही बात कि त्रुटि हो जाने की, तो त्रुटि होने के पीछे बहुत सा होता है कि जैसे मैं ईमानदार हूँ, मैं किसी प्रकार का रिश्वत नहीं लेता, मैं जानबूझकर कोई गलती नहीं कर रहा हूँ, मेरे ऊपर किसी अधिकारी का प्रेशर आ जाता है कि ये काम करना है, किसी का आ जाता है, तो ऐसे में आदमी अपने से गलती नहीं करता है, लेकिन फिर भी कहीं न कहीं ऐसी चूक हो सकती है। तो वहाँ पर हमें अपने सिस्टम का ध्यान रखना चाहिए कि हमें अपने सिस्टम से चलना है, नहीं किसी के मौखिक कहने से।
जी।
तो हमेशा ही जो भी हो, अगर त्रुटि हो जाती है तो वह तो आगे त्रुटि न हो इसके लिए दंड का प्रावधान तो है और उसे स्वीकार भी करना चाहिए।
जी। बिल्कुल, और बहुत-बहुत धन्यवाद आपको देना चाहेंगे कि आपने आज इस अवसर पर और इस विषय पर इतनी अच्छी हमें जानकारी दी।
जी
तो मैसेज यही है कि हम अपने कर्तव्य निष्ठा और ईमानदारी से अपने कार्य को उसका पालन करते रहें ताकि हमारी किसी भी छोटी सी बड़ी चूक से राष्ट्रहित खतरे में ना आए। तो इसी संदेश के साथ कि आपसे फिर होगी मुलाकात, एक बार फिर इजाज़त लेना चाहेंगे।
जी जी
नमस्कार।
जी जी नमस्कार।